नमस्कार, हम हम आज बात करने वाले हैं rajasthan में झीलों के बारे में, और जिसमें खारे पानी की झीलें। हमने पिछली वीडियो के अंदर अपवाह द्रोणियों के बारे में बात करी, जिसमें हमने नदियों के बारे में बात की थी, उसमें हमने अरब सागर में गिरने वाली नदियों के बारे में बात की, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों की बात की और आंतरिक प्रवाह की नदियों की बात की। आज हम बात करेंगे खारे पानी की झीलें के बारे में, जिसमें सबसे पहले जो प्रमुख झील है वो है Sambhar झील, जो कि अजमेर में है मुख्यतः, और वैसे वो जयपुर, नागौर और अजमेर की सीमा बनाती है। ये जो Sambhar झील है वो भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और भारत की प्रथम खारे पानी की झील है चिल्का झील, जो कि उड़ीसा में है। और भारत में जो इसका यहाँ पर Sambhar झील में नमक उत्पादन है वो हिंदुस्तान सॉल्ट लिमिटेड के द्वारा होता है और नमक उत्पादन 8.7% होता है भारत का। यहाँ पर मैथा, रूपनगढ़, खारी और खंडेला नदियाँ Sambhar झील में आकर गिरती हैं। और जो Sambhar झील में जो नमक उत्पादन है, जो लवणीय जल है, उसके बारे में अलग-अलग भूगोलवेत्ताओं के अलग-अलग मतभेद हैं। कुछ ऐसे मानते हैं कि हॉलैंड से इसे वायु द्वारा बहाकर लाया गया था और कुछ विद्वान ये मानते हैं कि स्थानीय चट्टानों का स्रोत है। और लेकिन वास्तविकता यह है कि संपूर्ण झील जो इसका तल है वो 20 मीटर मोटी लवणयुक्त मृदा से ढका हुआ है। और ये जो पूरी झील है इसमें सोडियम के sulphate, sodium carbonate, sodium bi sodium bicarbonate पाया जाता है, सोडियम क्लोराइड भी पाया जाता है और यहाँ पर इसीलिए नमक उत्पादन किया जाता है। और दूसरी झील की अगर हम बात करें जो प्रमुख झील है वो Didwana की झील है, जो कि नागौर में है, जो कि नागौर में है। ये इसमें जो नमक होता है वो खाने योग्य नहीं होता है, क्योंकि जो इसमें सोडियम क्लोराइड की जगह फ्लोराइड की मात्रा अधिक होने के कारण Didwana झील से जो प्राप्त नमक है वो हम नहीं खा सकते, खाने योग्य नहीं होता है। तो ये नागौर में है। उसके बाद अगर हम बात करें तो वो है बाड़मेर के अंदर Panchpdra झील के बारे में। जो Panchpdra झील है वो उसमें अठानवे प्रतिशत तक सोडियम क्लोराइड की मात्रा पाई जाती है। बहुत ही उत्तम किस्म का नमक मिलता है यहाँ पर। यहाँ पर जो बाड़मेर के अंदर खारवेल जाती है, खारवाल जाती है जो, वो मोरडी या मोरली झाड़ी से या मोरली झाड़ी वायु प्रवाह की पद्धति से नमक उत्पादन करती है। सो thank you. जय हिंद, जय भारत।